Hello everyone, welcome to SSC STUNT exam. SSC के स्टंट एग्जाम में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज आपके लिए लेकर आए हैं TRICKY MATHS. तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें ताकि जो भी हम वीडियो डालें उसका अपडेट आप लोगों को लगातार मिलता रहे। तो आते हैं क्वेश्चन की तरफ। जो क्वेश्चन है उसे देखते हैं। देखिए क्वेश्चन है, नीचे दी गई श्रृंखला का योग ज्ञात कीजिए। जो श्रृंखला है वो क्या है, एक बटे बारह प्लस एक बटे बीस प्लस एक बटे तीस प्लस एक बटे बयालीस प्लस एक बटे छप्पन प्लस एक बटे बहत्तर। तो इस क्वेश्चन को जब भी ऐसा क्वेश्चन पूछा जाए तो सबसे पहले हमें इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए क्या करना होगा, देखिए। तो यहाँ पर क्या सबसे पहले लिखा है, वन बटे एक बटे बारह। तो यहाँ ये जो बारह लिखा है इसको क्या लिख सकते हैं, देखिए इसके अगर गुणनखंड करें तो इसके गुणनखंड क्या होंगे, गुणनखंड होंगे तीन इंटू चार। तो यहाँ पर तीन का मल्टीप्लाई चार बार कर दें तो कितना आ जाएगा, हर में जो लिखा है वो बारह आ जाएगा। इसी प्रकार से हमें सेकेंड वाले को करना है। जब हम सेकेंड वाले में करेंगे तो क्या लिखा है, एक बटे बीस। जब इसके गुणनखंड करेंगे तो यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ पर आएगा चार इंटू पाँच। चार इंटू पाँच करेंगे तो कितना आएगा, जो हर में लिखा है बीस आ जाएगा। अब इसी प्रकार से एक बटे तीस, एक बटे बयालीस, एक बटे छप्पन और एक बटे बहत्तर का कर लेंगे। तो यहाँ पर अब किसका नंबर है, एक बटे तीस का नंबर है। अब देखिएगा यहाँ पर हम जब तीस के गुणनखंड करेंगे तो गुणनखंड क्या आएंगे, इसके गुणनखंड आ जाएंगे पाँच इंटू छः। तो एक बटे तीस के गुणनखंड क्या आ गए, पाँच इंटू छः। इसी प्रकार से हमें एक बटे बयालीस के गुणनखंड को देखना है। जब एक बटे बयालीस के गुणनखंड करेंगे तो यहाँ पर कितना आएगा, देखिए एक बटे बयालीस और एक बटे बयालीस के गुणनखंड होते हैं छः इंटू साठ। छः इंटू सात का गुणा करेंगे छः सत्ते बयालीस। तो यहाँ पर हर में जो लिखा है वो कितना आ जाएगा, एक, एक बटे बयालीस। अब इसी प्रकार से हम एक बटे छप्पन का देख लेंगे। जब एक बटे छप्पन के हम गुणनखंड करेंगे तो यहाँ पर कितना आएंगे गुणनखंड, देखिए यहाँ पर, यहाँ पर आ जाएगा सात इंटू आठ, यानी कि एक संख्या बढ़ती जा रही है उसका मल्टीप्लाई होता जा रहा है। देखिए यहाँ छः इंटू सात का हुआ था, उसी प्रकार सात इंटू आठ का हुआ। अब क्या होगा, एक बटे बहत्तर में आठ इंटू नौ का होगा। तो यहाँ पर एक बटे बहत्तर में आठ इंटू नौ कर देंगे तो ये देखें आठ ने बहत्तर। अब ये देखिए इसके गुणनखंड क्या है, एक बटे बारह क्या है तीन इंटू चार, एक बटे बीस क्या है चार इंटू पाँच, एक बटे तीस क्या है पाँच इंटू छः और एक बटे बयालीस क्या है छः इंटू सात। इसी प्रकार से एक बटे छप्पन क्या है सात इंटू आठ और एक बटे बहत्तर के आए हैं आठ इंटू नौ। अब हमें क्या करना है, देखिए सबसे पहले इन पदों को गिनना है। तो यहाँ पर पद कितने लिखे हैं, एक दो तीन चार पाँच छः पद है। तो छः को हम लिखेंगे ऊपर। अब हमने छः को लिख लिया ऊपर। अब क्या करेंगे, देखिए यहाँ पर जो फर्स्ट गुणनखंड है वो कौन सा है, यहाँ पर तीन है और लास्ट गुणनखंड कौन है, तो लास्ट गुणनखंड यहाँ पर नौ है। तो अब क्या करेंगे, जो फर्स्ट गुणनखंड है उसको नीचे लिख लेंगे और लास्ट गुणनखंड है उसको भी नीचे हर में गुणा में लिख लेंगे। तो यहाँ पर नौ आ जाएगा। देखिए जो एक बटे बारह का पहला गुणनखंड था वो क्या था, तीन, और एक बटे बहत्तर का लास्ट गुणनखंड क्या था, नौ। तो यहाँ पर जो तीन और नौ आया है उसको हमने बटे में लिख लिया। अब क्या करेंगे, देखिए जब इसको हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर हम तीन से इसको कट करेंगे तो तीन से कट करने पर कितना आएगा, तीन दूनी छः, यहाँ पर दो आ गया। अब यहाँ पर क्या बचा, दो बटे नौ, तो यही क्या हो जाएगा, दो बटे नौ हमारा इस श्रृंखला का योग हो जाएगा। तो एक बटे बारह प्लस एक बटे बीस प्लस एक बटे तीस प्लस एक बटे बयालीस प्लस एक बटे छप्पन प्लस एक बटे बहत्तर का जो योग होगा वो कितना होगा, योग हो जाएगा दो बटे नौ। तो ये कौन से ऑप्शन में दिया गया है दो बटे नौ, तो ऑप्शन नंबर बी पर दिया गया, option number B is correct हो जाएगा और दो बटे नौ क्या हो जाएगा आंसर। तो दोस्तों इस क्वेश्चन में हमने क्या किया, देखिए सबसे पहले जो श्रृंखला दी गई थी वो थी एक बटे बारह प्लस एक बटे बीस प्लस एक बटे तीस प्लस एक बटे बयालीस प्लस एक बटे छप्पन प्लस एक बटे बहत्तर। तो हमने देखिए जो एक बटे बारह लिखा था इसके ऐसे गुणनखंड किए जो जो कि यहाँ पर गुणनखंड बारह के कितने आए, तीन और चार। इसी प्रकार से हमने एक बटे बीस, एक बटे तीस, एक बटे बयालीस, एक बटे छप्पन और एक बटे बहत्तर के गुणनखंड किए। तो यहाँ एक बटे बीस के कितने आ गए, चार इंटू पाँच, एक बटे तीस के आ गए पाँच इंटू छः। अब यहाँ पर एक बटे बयालीस के छः इंटू सात आए और उसी प्रकार से एक बटे छप्पन के आए सात इंटू आठ और यहाँ पर एक बटे बहत्तर के कितने आ गए, आठ इंटू नौ। अब क्या किया हमने, देखिए फिर इन पदों को गिना तो यहाँ पर पद कितने दिए गए, एक दो तीन चार पाँच छः पद दिए गए हैं। जितने पद हैं उसको लिख लेंगे ऊपर। तो यहाँ छः पद दिए गए तो अंश में हमने क्या लिखा, छः। अब हर में हमें क्या लिखना है, देखिए जो एक बटे बारह के पहले पद के गुणनखंड है उसका पहला गुणनखंड यहाँ पर क्या है, तीन है, तीन हमने लिख लिया। इंटू में क्या लिखेंगे, लास्ट में जो पद है उसका लास्ट गुणनखंड क्या है, आठ इंटू नौ। तो यहाँ पर जो नौ है इसको हम नीचे लिख लेंगे। अब क्या करेंगे, देखिए जब हमने तीन इंटू नौ लिखा, ऊपर छः है तो तीन से हमने छः को कट किया तो कितने बार गया, तीन दूनी छः, तो यहाँ कितना आ गया दो बटे नौ और यही क्या हो जाएगा आंसर। तो दो बटे नौ क्या हो जाएगा, इस श्रृंखला का योग हो जाएगा और यही आंसर हो जाएगा। तो आते हैं अगले क्वेश्चन पर, जो अगला क्वेश्चन है उसे देखते हैं। तो देखिए जो अगला क्वेश्चन है वो है नीचे दी गई नीचे दी गई श्रृंखला का योग ज्ञात कीजिए। जो श्रृंखला है वो क्या है, एक बटे पैंतीस, एक बटे तिरसठ, एक बटे निन्यानवे, एक बटे एक सौ तैंतालीस, एक बटे एक सौ पचानवे। सबसे पहले हमने ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको क्या बताया कि जो भी पद दिए गए हैं उसको हम गुणनखंड कर लेंगे, यानी कि एक बटे पैंतीस के जब गुणनखंड करेंगे तो यहाँ इसके गुणनखंड क्या आ जाएंगे, यहाँ पर इसके गुणनखंड आएंगे पाँच इंटू सात। तो पाँच इंटू सात करेंगे कितना आ जाएगा, पाँच सत्ते पैंतीस। इसी प्रकार से हम एक बटे तिरसठ के कर लेंगे। जब एक बटे तिरसठ के करेंगे तो यहाँ पर कितने आ जाएंगे, एक बटे तिरसठ के आएंगे देखिए सात इंटू नौ। तो यहाँ एक बटे तिरसठ के आ गए गुणनखंड सात इंटू नौ, नौ सत्ते तिरसठ होता है, तो यहाँ पर सात इंटू नौ आ गए। अब क्या करेंगे, अब इसी प्रकार से हम यहाँ पर एक बटे निन्यानवे के करके देख लेंगे। तो एक बटे निन्यानवे के गुणनखंड करेंगे तो यहाँ पर कितना आएंगे, देखिए नौ इंटू ग्यारह। तो यहाँ नौ इंटू ग्यारह करेंगे तो कितने आ जाएंगे, एक बटे निन्यानवे के गुणनखंड आ जाएंगे ग्यारह निन्यानवे। तो यहाँ पर एक बटे निन्यानवे है। कहने का मतलब ये है कि देखिए जो गुणनखंड आ रहा है वो कितने के अंतर में आ रहे हैं, यहाँ पर दो के अंतर में आ रहे हैं। इस, इन दोनों के बीच का अंतर कितना है, दो है। तो यहाँ देखिए इस एक बटे तैंतालीस का ना करें तो भी कुछ नहीं है, यहाँ पर एक बटे पचानवे का डायरेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर ऐसी संख्या हमें लेनी है जिसका अंतर दो हो। तो यहाँ पर देखिएगा तो देखिए इनके बीच का अंतर कितना आ रहा है, दो का आ रहा है। देखिए यहाँ लास्ट गुणनखंड कितना था, सात, यहाँ लास्ट कितना था, दो, तो यहाँ अंतर कितना आ गया, दो। अब क्या करेंगे, इसके बाद हम देखेंगे तो इनके बीच का अंतर कितना आ रहा है, दो आ रहा है। इसी प्रकार से जब एक बट्टे तैंतालीस का करेंगे तो इनके बीच का अंतर कितना आएगा, जो लास्ट गुणनखंड होगा वो तेरह होगा। और जब एक बटे पचानवे का करेंगे तो यहाँ पर लास्ट गुणनखंड क्या होगा, तेरह में दो जोड़ दीजिए तो तेरह इंटू पंद्रह हो जाएगा एक बटे पचानवे का गुणनखंड। अब हमने आपको क्या बताया है, देखिए यहाँ पर सबसे पहले पद गिनते हैं, तो यहाँ पर पद कितने दिए गए, एक दो तीन चार पाँच पद दिए गए हैं। जितने पद हों उसको अंश में लिख लेंगे। और क्या करेंगे, देखिए यहाँ पर जब एक बटे पैंतीस के हमने गुणनखंड देखे तो गुणनखंड क्या है, पाँच इंटू सात। तो यहाँ पर गुणन पहले पद का पहला गुणनखंड हमें लेना है, हमने पहला लिख दिया। अब क्या करेंगे, लास्ट में देखेंगे कि एक सौ पचानवे के गुणनखंड क्या है, एक बटे एक सौ पचानवे के गुणनखंड क्या है, तो यहाँ तेरह इंटू पंद्रह है। तो जो लास्ट गुणनखंड है उसको हमें लेना है, तो हमने लास्ट गुणनखंड लिया तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा पंद्रह। अब पाँच से हम पाँच को कट कर देंगे तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, एक बटे पंद्रह, और यही क्या हो जाएगा, इस संख्या का योग हो जाएगा जो कि एक बटे पंद्रह आएगा। तो ये कौन सा ऑप्शन में दिया है, ऑप्शन नंबर सी पर दिया है, option number C is correct हो जाएगा और एक बटे पंद्रह क्या हो जाएगा आंसर। तो दोस्तों इस क्वेश्चन में हमने क्या किया एक बार फिर से समझते हैं। देखिए यहाँ पर जो श्रृंखला दी गई, इसमें इस क्वेश्चन में कहा गया था कि नीचे दी गई श्रृंखला का योग ज्ञात कीजिए। जो श्रृंखला थी वो क्या थी, एक बटे पैंतीस प्लस एक बटे तिरसठ प्लस एक बटे निन्यानवे प्लस एक बटे एक सौ तैंतालीस प्लस एक बटे एक सौ पचानवे। तो इस श्रृंखला का हमें योग ज्ञात करना था। सबसे पहले ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हमें क्या करना होगा, देखिए जब भी ऐसा क्वेश्चन मिले तो यहाँ पर जो पहला पद है उसके हमें गुणनखंड करने होते हैं, फिर दूसरे पद के गुणनखंड, फिर तीसरे पद के। तो हमने जब पहले पद का गुणनखंड किया तो यहाँ पर एक पहला पद क्या है, एक बटे पैंतीस। जब इसके गुणनखंड करेंगे तो यहाँ गुणनखंड क्या आ जाएंगे, पाँच इंटू सात। इसी प्रकार से एक बटे तिरसठ के जब गुणनखंड करेंगे तो क्या आएंगे, सात इंटू नौ, सात नौ नौ सत्तर कितना होता है, तिरसठ, यानी कि सात नेम तिरसठ। अब एक बटे निन्यानवे के गुणनखंड करेंगे तो कितना आएंगे, नौ इंटू ग्यारह, ग्यारह निमैया निन्यानवे। तो यहाँ पर कहने का मतलब ये है कि जो लास्ट गुणनखंड है वो कितना है, सात, यहाँ पर लास्ट गुणनखंड कितना है, नौ। तो यहाँ इनके बीच का अंतर कितना आ रहा है, दो दो का अंतर आ रहा है। तो इसी प्रकार से दो दो बढ़ते चले जाएंगे। जब एक सौ निन्यानवे के एक सौ पचानवे के गुणनखंड करेंगे तो क्या आएंगे, देखिए यहाँ पर दो का अंतर, फिर क्या, फिर दो का अंतर दो, यहाँ फिर नौ में नौ दो ग्यारह हो गया। अब एक सौ तैंतालीस के गुणनखंड करेंगे तो क्या आएंगे, यहाँ पर आएंगे ग्यारह इंटू तेरह आ जाएंगे। अब तेरह में दो जोड़ देंगे तो एक सौ पचानवे के गुणनखंड आएंगे। तो तेरह में एक सौ तेरह में दो जोड़ दिया तो यहाँ कितना आ जाएगा, पंद्रह। तो पहला पद क्या आएगा, तेरह इंटू पंद्रह। यहाँ पर तेरह इंटू पंद्रह करेंगे तो एक बटे एक सौ पचानवे का गुणनखंड हो जाएगा। अब हमें क्या करना है, जितने पद लिखे हैं उसको एक काउंट करना है। तो यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच पद लिखे थे, जो भी पद लिखे होते हैं उसको हमने लिखा अंश में।
और नीचे क्या लिखेंगे हर में, देखिए पहले पद का पहला गुणनखंड यहाँ क्या है पाँच है तो हमने पाँच लिख लिया, और लास्ट पद का लास्ट गुणनखंड क्या है यहाँ पर पंद्रह है तो हमने बटे में पंद्रह लिख लिया। जब पाँच इंटू पंद्रह किया, पाँच बटे पाँच इंटू पंद्रह किया तो यहाँ पर सॉल्व करेंगे तो पाँच से पाँच कट जाएगा, ऊपर क्या आ जाएगा एक, और नीचे क्या बचेगा पंद्रह, तो यहाँ पर एक बटे पंद्रह क्या हो जाएगा आंसर। जो इस श्रृंखला का योग आएगा वो कितना आएगा, इस श्रृंखला का योग आएगा एक बटे पंद्रह, और यही क्या हो जाएगा आंसर। थैंक्स दोस्तों, आज के लिए इतना ही। दोस्तों अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें ताकि जो भी हम वीडियो डालें उसका अपडेट आप लोगों को लगातार मिलता रहे। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। थैंक यू, धन्यवाद।